हाँ दोस्तों नमस्कार, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Devratn Agarwal और आप देख रहे हैं AsiaTelecom Devratn Agarwal channel. उम्मीद करता हूँ कि आपने इसको सब्सक्राइब तो किया होगा और नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि यहाँ मिलेंगे आपको mobile repairing से संबंधित वीडियो जो टेक्निकली आपका ज्ञान बढ़ाएंगे। तो दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो है कि बहुत सारे स्टूडेंट पूछते हैं कमेंट्स पे, बहुत सारे मेरे स्टूडेंट का ही मुझे मिलता है आ, ये क्वेश्चंस कि सर software करते टाइम कौन सा Window use करें, Window टेन या Window सेवन, और Window सेवन में थर्टी टू बिट यूज़ करें या सिक्सटी फोर बिट यूज़ करें। देखिए मैं बहुत प्रैक्टिकली या बहुत टेक्निकली इस पर नहीं जाऊंगा। मैंने ऑलरेडी सिक्सटी फोर बिट और थर्टी टू बिट के मैं अंतर भी मैंने बताया है, मैंने windows में भी अंतर बताया है, मैंने ये भी बताया है कि इंटेल लीजिए या ए एम डी लीजिए। मैंने windows में काफ़ी हद तक मैंने रैम क्या होती है और सारी चीज़ें मैंने क्लियर की हैं और एक एक डेडिकेट पर्सनल सब पर वीडियो बनाया है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप AsiaTelecom सर्च कीजिए और वीडियो लिस्ट में जाके उस पर वीडियो देख लीजिए। दोस्तों ये वीडियो है एक नॉर्मल वीडियो जो स्टूडेंट के समझ में आए। अगर आप software करते हैं या आप करना चाहते हैं, और अगर आपके पास कोई mobile है, आप उसको फ्लैश कर रहे हैं, आप उसकी एफ आर पी निकाल रहे हैं, आप उसको लॉक आप उसको अनलॉक कर रहे हैं, आप किसी तरह का उसका किसी भी तरह के उसके software का आप कोई भी काम कर रहे हैं, तो आप किस तरह का Window use करें। तो मैं सीधे जवाब पर आ जाता हूं। तो दोस्तों सबसे जो best Window है वो सभी कहते हैं वो Window है Window seven sixty four bit processor. आ, मैं यही कहना चाहूँगा, अगर कोशिश कीजिए कि आप अगर एक नया कंप्यूटर ले रहे हैं या आपने सोचा कि यार मैं अपने सिस्टम में क्या इंस्टॉल कराऊँ Window सेवन के Window टेन, सो मैं ये कहना चाहूँगा अगर आप प्रोफेशनल की बात करेंगे, अगर आप इन मोबाइलों की बात करेंगे या इनके काम की बात करेंगे तो आपको Window सेवन लेनी चाहिए और सिक्सटी फोर बिट प्रोसेसर पे, क्योंकि दोस्तों जितने भी जो software जो ड्राइवर जो मार्केट में आए हैं मीडियाटेक के या जो सी पी यू वाइज जो स्पेक्ट्रम के या फिर जेड थ्री एक्स बॉक्स या जो जितने भी बॉक्स मेडिकल बॉक्स या जितने भी जो बॉक्स के यू एम टी और जो इनके ए डी बी के ड्राइवर होते हैं, जो फास्टबूट के ड्राइवर होते हैं, एफ टी एम के ड्राइवर, अलग अलग मोड के जो ड्राइवर होते हैं, वो driver Windows seven sixty four bit processor को बहुत अच्छे से सपोर्ट करते हैं और साथ में बहुत अच्छे से उसमें इंस्टॉल हो जाते हैं। ये बहुत कम बार देखा गया है कि कुछ प्रॉब्लम जाती है या कुछ एरर का सामना करना पड़ता है। बहुत सारे लोग ये भी कहेंगे कि नहीं मेरा Window टेन में भी बहुत अच्छा काम हो रहा है। आप देखेंगे कि मेरे पीछे मेरा लैपटॉप है, उसमें भी Window टेन है और मैं Window टेन ही यूज़ कर रहा हूँ। मैं पहले Window सेवन यूज़ करता था, पर दोस्तों जब हम software पढ़ाते हैं तो हम Window सेवन यूज़ करते हैं क्योंकि हमें पता है। मैं भी जब प्रैक्टिकली Window टेन में जब software यूज़ करता हूं तो मुझे भी बहुत सारे जो प्रॉब्लम है वो फेस करने पड़ते हैं। फॉर एग्जांपल के लिए मैं बताना चाहूँगा, जैसे जेड थ्री एक्स जो प्रो होता है उसका जो software होता है कई बार जब हम Windows सेवन में डालते हैं तो वो तो ऑलमोस्ट हर सम, हर बार वो तो ऑलमोस्ट हर बार एक बार में डल जाता है। पर Windows टेन में कई बार हमने देखा कि जो फाइल जिससे वो हम उसका जेड थ्री एक्स का जो उसका ड्राइवर हम अपडेट करते हैं वो फाइल लेता ही नहीं है, क्योंकि Windows टेन में कई कई बार ये देखा गया है कि ड्राइवर को डिसेबल करना पड़ता है। जो ड्राइवर की जो सेटिंग रहती है वो कई प्रकार से चेंज रहती है, तो सिस्टम पे रीस्टार्ट करके या उसके रिकवरी मोड पे जाके उसको डिसेबल करना, बहुत सारी चीज़ें हैं। मतलब आप ये मान के चलिए कि अगर आप Windows टेन यूज़ करेंगे तो कहीं ना कहीं छोटा मोटा इशू तो आपको मिलता ही रहेगा। मैं ये नहीं कहता कि Windows टेन बहुत बेकार है, मैं ये नहीं कहता कि Windows टेन बिल्कुल काम नहीं करता, बिल्कुल नब्बे परसेंट काम करता है। और जो एक्सपर्ट हैं वो बिल्कुल Windows टेन यूज़ कर रहे होंगे। जैसे यू एफ आई जब आप यूज़ करते हैं, जेटेक आप यूज़ करते हैं, तो मुझे नहीं लगता कि Windows टेन में कुछ प्रॉब्लम जाती होगी, क्योंकि दोस्तों यू एफ आई में I S P pin out या ई एम एम सी से साथ काम करने में कोई दिक्कत नहीं है। यू एफ आई के डायरेक्ट एक ड्राइवर दिए हुए हैं। पर हम बात करें जब हम पर्टिकुलरली छोटे छोटे tool यूज़ करते हैं, जब आप कोई I M E rebuilder use कर रहे हो या कोई आप ए डी बी या फास्टबूट के जो tool यूज़ कर रहे हो, तो आप जब देखते हो, जब आप डिवाइस मैनेजर ओपन करते हो या आप कोई भी tool मसलन के तौर पे यूज़ कर रहे हो और उसके पर्टिकुलर अगर कोई ड्राइवर है तो आपने देखा होगा कि वो कहीं ना कहीं डिवाइस मैनेजर पे आके बात अटक जाती है। वो क्यों होता है? क्योंकि मैंने बताया Windows टेन बहुत ज़्यादा ड्राइवर को हंड्रेड परसेंट सपोर्ट नहीं करता है। यहाँ तो मैंने आपको बता दिया कि Windows seven sixty four bit processor काफ़ी अच्छा है माना गया है और हर कोई वही आपको सजेस्ट करेगा कि अगर आपको अच्छा काम करना है तो वो ले लीजिए। अब बात करते हैं कि डेस्कटॉप लें कि ये लैपटॉप लें। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको कहना चाहूँगा, अगर आप लैपटॉप लेते हैं तो एक अच्छी बात है, क्योंकि लैपटॉप को आप दुकान के साथ अपने घर पर भी ले जाकर उस पर काम कर सकते हैं। पर मैं ये समझता हूँ कि अगर आपने कोई प्रोफेशनल आप अगर आप एक प्रोफेशनल हैं तो आ, उस Window जिसमें Window सेवन डाला हुआ है, Window टेन या जिस पे भी आप काम कर रहे हैं, उसको आप प्रोफेशनल ही रहने दें, उस पर आप पर्सनल काम मत करें। दोस्तों होता यह है कि प्रोफेशनल और पर्सनल काम मिलाने मिला देने पर कई बार हम पर्सनल कुछ ऐसी चीज़ डाउनलोड कर लेते हैं जिससे वायरस आने का खतरा रहता है, तो कहीं ना कहीं ये हमारे जो प्रोफेशनल जो हमारा डाटा होता है उसको कहीं ना कहीं नुकसान हो सकता है। अगर आप प्रोफेशनल हैं तो आप अपने डाटा को सेव करने के लिए फोर टी बी की हार्ड डिस्क अपने पास रखें और वो डब्ल्यू डी या सीगेट दोनों में से एक खरीद सकते हैं, दोनों ही बहुत अच्छी है जो मार्केट में ईजिली मिल जाती है। जो भी आप फ्लैश फाइल डाउनलोड करते हैं या tool डाउनलोड करते हैं उसको हमेशा एक डाटा में बना के एक जिप फाइल के अंदर बना के रखिए, क्योंकि जिप फाइल इंक्रिप्टेड होती है। अगर आप उसको रखेंगे जिप फाइल में, अगर उसके अंदर लोडर भी होगा, किसी प्रकार का क्रैक है, तो भी वो उस वायरस उसको डिटेक्ट नहीं कर पाएगा, जो कि एक अच्छी बात होगी। तो दोस्तों मैं यहाँ कहना चाहता हूँ, अगर आप लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं तो एक अच्छी बात है क्योंकि उसमें बैकअप सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा, लाइट जाने पर भी आपका काम हो जाएगा। पर अगर आप डेस्कटॉप यूज़ कर रहे हैं तो दुकान पर आप अपने एक यू पी एस ज़रूर रखिए, एक अच्छे वाट का यू पी एस ज़रूर रखिए जो आपके डेस्कटॉप को कम से कम पंद्रह मिनट का बैकअप ज़रूर दे दे। क्योंकि कई बार अगर मान लो आप flashing कर रहे हो या I S P ही कर रहे हो और मान के चलिए लाइट चली गई तो फिर क्या होगा, ये सोचिए।
अगर आपको बैकअप नहीं मिला तो आपका फ़ोन डेड हो सकता है। तो ये कहीं ना कहीं ये एक अच्छी बात नहीं होगी आपके लिए। तो यहाँ पे मैंने बताया कि Windows seven sixty four bit processor अच्छा है। दूसरे नंबर पे मैंने आपको बताया है कि लैपटॉप और डेस्कटॉप में आपको जो लेना चाहिए वो लेना चाहिए लैपटॉप। तो दोस्तों तीसरी मैं बात करता हूँ कि आप कौन सा प्रोसेसर यूज़ करें। सो, आप I three processor बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास कोर टू डोर है तो भी आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि देखिए ये कोई बहुत हाई ग्राफिक्स या ऐसा एनिमेटेड कोई software नहीं है। हाँ, बट ये है थोड़ा फास्ट हो जाएगा, ईजी हो जाएगा, not responding शायद ना करे और अच्छे से चले, कोई लैक ना आए। अगर आप I three processor के ऊपर मूव करते हैं तो मैं ये समझता हूँ कि आई फाइव प्रोसेसर सबसे best है, आप वो ले लीजिए। पर आप आई फाइव के ऊपर अगर आप जाएंगे, अगर आप आई सेवन यूज़ करेंगे या फिर I nine की बात करें, उसमें Windows सेवन सपोर्ट ही नहीं करते हैं। मेरे ख्याल से Windows सेवन उसमें डलेगा ही नहीं, क्योंकि मैंने ये देखा है कि अगर आप प्रोसेसर आई फाइव भी ले लें और जनरेशन अपना आई एट रखें, सो वो आई एट जनरेशन पे Windows सेवन डल तो जाएगा, पर उसका जो ड्राइवर है वो हंड्रेड परसेंट आपको सपोर्ट नहीं करेगा। मतलब कोई भी Technician उसको आसानी से उसमें Windows सेवन इंस्टॉल कर देगा। अगर मैं अपने लैपटॉप की कॉन्फ़िगरेशन की बात करूँ तो ये है Window ten, I three processor, और पर इसका जनरेशन है आई एट, और इसी के कारण मैं इसमें Windows सेवन नहीं डाल पा रहा हूँ, क्योंकि मैं इसमें Windows सेवन चला तो लूँगा, और ऐसा भी नहीं है कोई भी ये कह देगा नहीं मैं तो चला लेता हूँ और बहुत अच्छा चल रहा है। पर दोस्तों प्रैक्टिकली बताऊँ तो मैंने बहुत काम किया इस फील्ड में और मुझे पता है कि अगर मैं अपने लैपटॉप में Windows सेवन डालता हूँ तो कहीं ना कहीं वो लैक भी करेगा और कहीं ना कहीं कोई ना कोई वो ऐसे software होंगे जिसको वो शायद सपोर्ट करने से मना कर दे। सो ये सोचिए कि आपको क्या करना है। आप अगर लैपटॉप ले रहे हैं, डेस्कटॉप ले रहे हैं, तो आप पहले आप अपना फोकस बनाइए। आप ये सोचिए कि आपको प्रोफेशनल पे जाना है या पर्सनल। दोस्तों मैं ये समझता हूँ आपको प्रोफेशनल जाना चाहिए और आपको अपने काम से रिलेटेड लैपटॉप लेना चाहिए या डेस्कटॉप लेना चाहिए। अब बात आती है चौथे नंबर पे antivirus की। बहुत से लोग पूछते हैं कि सर antivirus लें या ना लें, क्योंकि antivirus लेने के बाद फिर हम जब tool डाउनलोड करते हैं या हम उसके क्रैक वर्जन डाउनलोड करते हैं तो हमें वो हटाना ही पड़ता है एक तरह से। सो मैं आपसे बोलता हूँ antivirus बिल्कुल लीजिए और उसको बिल्कुल रखिए अपने पास। सो आपके antivirus के अगर आपके कोई tool या आपके कोई एप्लीकेशन आपके डिलीट हो रहे हैं क्योंकि वो उसको अनऑथराइज या वायरस समझ रही है, सो उस समय आप पंद्रह मिनट के लिए उसमें हर antivirus में सेटिंग होती है जिसमें आप पंद्रह मिनट को उसको डिसेबल कर सकते हो, आप उसको रीस्टार्टर डिसेबल कर सकते हो या उसको परमानेंट डिसेबल कर सकते हो। मैं ये समझता हूँ कि antivirus ज़रूर रखें, क्योंकि जब आप उसको बंद कर दोगे तो वो बिल्कुल शांत हो जाएगा और जो आप करना चाहो वो आप कर सकते हो। बट uh, यहाँ पर मैं ये कहना चाहता हूँ कि फ्री के antivirus मत चलाइए, क्योंकि जो भी कंप्यूटर में फ्री के antivirus है दोस्तों वो बिल्कुल काम नहीं करते हैं और एक तरह से वो खुद ही बग्स बन जाते हैं।
सो antivirus बिल्कुल रखें। मैं आपको बताना चाहता हूँ मेरे सिस्टम में भी antivirus शुरू से रहा है और जब भी, भी मुझे अगर काम करना है या अगर मुझे किसी tool को यूज़ करना है तो मैं उसको पहले डिसेबल कर देता हूँ और फिर उसको यूज़ करता हूँ, क्योंकि दोस्तों antivirus होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप अपने लैपटॉप में अलग अलग तरह के काम करते हैं, आप अपने लैपटॉप में आप अपने लैपटॉप में अलग अलग तरीके के और अपने पर्सनल काम भी करते हैं, तो उस चीज़ को प्रोटेक्ट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो दोस्तों फिर से एक बार मैं आपको दोहरा देता हूं कि Windows seven sixty four bit processor सबसे बेहतर है software के लिए, Technician के software के लिए। दूसरा, अगर आप लैपटॉप और डेस्कटॉप में चुन रहे हैं तो लैपटॉप को चुनिए क्योंकि वो यूज़र फ्रेंडली है, थोड़ा फ्रेंडली है, मतलब आप उसको कहीं भी मूव कर सकते हैं। तो बैकअप सपोर्ट के लिए एक बहुत अच्छा एक कंपोनेंट माना गया है। तीसरे की बात करेंगे, अगर आप जनरेशन use करें, आप प्रोसेसर use करें तो I three और आई फाइव सबसे best प्रोसेसर है हमारे एक वर्क के लिए, क्योंकि दोस्तों आप आई सेवन या I nine processor लेकर आप बहुत ज़्यादा हाई कॉन्फ़िगरेशन काम कीजिए फिर, लेकिन अगर mobile के software की बात करूँ तो इतने हाई कॉन्फ़िगरेशन की इसमें ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। अगर मैं यहाँ बात कर रहा हूँ आपके, फिर मैं बात कर रहा हूँ antivirus की, तो बिल्कुल antivirus अपने पास रखिए, उसको डिसेबल कीजिए। अगर आप मुझसे पूछेंगे कि कौन सा antivirus सबसे best है तो उसको यूट्यूब में सर्च कीजिए, तो बहुत सारे antivirus मार्केट में आते हैं, क्विक किल हो गया, एन वी हो गया, थ्री सिक्सटी टोटल हो गया, या उसके अलावा भी बहुत सारे। आप अपने दुकानों पर जाइए, आप उनसे पूछिए, उनसे राय लीजिए कि कौन सा antivirus सबसे best है, उसमें क्या क्या चीज़ दी हुई है, उसके बारे में रिसर्च कीजिए, उनके वेबसाइट में जाइए और देखिए कि वो किस तरीके से आपके कंप्यूटर को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर कीजिए, और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि वीडियो बनाया है मैंने अपने एक सब्सक्राइबर के डिमांड पे, क्योंकि उन्होंने मुझसे पूछा था कि सर लैपटॉप use करूं कि डेस्कटॉप, इस पर एक वीडियो बनाए। फिर किसी ने एक दिन पूछा था कि सर मैं antivirus use करूं कि नहीं करूं, फिर इस पर भी एक वीडियो बनाए। और फिर किसी ने पूछा था कि सर ये सिक्सटी फोर बिट प्रोसेसर ये सारी चीज़ क्या है, इंटेल I three. तो मैंने सोचा चलो एक कंप्लीट वीडियो क्यों ना बना लूँ और आपको दे दें। तो दोस्तों I hope कि आपको ये जानकारी पसंद आए, और अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है और वाकई में आपको लगा कि आपने कुछ सीखा इस वीडियो से, तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब करके जाइए। Thank you very much.
An I S O nine thousand one and two thousand eight certified institute. AsiaTelecom. Advanced Mobile Repairing Institute. Call for admission nine six four four one three nine nine seven two. Download mobile free repairing Android apps. Link in description.